Anusandhata ke gun। विभिन्न प्रकारों के शोधों के लिए अपेक्षित शोधकार के गुण। पहला है सत्यान्वेषण की प्रबल मनोवृत्ति। अनुसंधान की प्रेरणा ही सत्यान्वेषण वृत्ति होती है, जिसमें नैसर्गिक रूप में ऐसी मनोवृत्ति होती है वही उत्तम अनुसंधाता हो सकता है। वास्तविकता तक पहुँचने या वस्तुनिष्ठ सत्यों को ढूंढ निकालने का प्रयत्न करना चाहिए। अगला है सूक्ष्म निरीक्षण। वस्तु सत्यों को जानने के लिए और समीचीन सिद्धांतों का निर्णय करने के लिए सूक्ष्म निरीक्षण आवश्यक है। इस निरीक्षण से विषय का गहरा ज्ञान हमें मिलेंगे। जिज्ञासा। अनुसंधान में ज्ञान के प्रति अटूट औत्सुक्य होना चाहिए। जिस व्यक्ति में तथ्यों को जानने की तीव्र व्याकुलता हो वही शुद्ध अनुसंधित्सु हो सकता है। ज्ञान का जिज्ञासु विपरीत परिस्थितियों पर भी विजय प्राप्त कर सकता है और अपने लक्ष्य तक पहुँचे बिना विश्राम नहीं लेता भी। अगला है चिंतन और तर्क बुद्धि। प्रायः सभी विद्वानों में निरीक्षित सत्यों या तथ्यों के बारे में चिंतन करके ही उनका विश्लेषण और अध्ययन किया जा सकता है। वस्तुओं के वास्तविक स्वरूप को समझने और निर्णय करने के लिए तर्क बुद्धि का सहारा लेना पड़ता है। अतः अनुसंधाता में चिंतन और तर्क बुद्धि अनिवार्य गुण है। अगला है बौद्धिक ईमानदारी और खुला मन। अनुसंधाता के निष्कर्षों की प्रामाणिकता का सबल आधार उसकी बौद्धिक ईमानदारी और खुला मन होते हैं। उसे अपनी पसंद, नापसंद और इच्छा अनिच्छाओं को पूर्णतः तजकर ईमानदारी से तथ्यों को ग्रहण करना है और उन्हीं को आधार बनाकर निष्कर्षों पर पहुंचना है। अगला है पूर्वाग्रह का अभाव। पूर्वाग्रह वैयक्तिक संस्कार और शिक्षण के कारण किसी वाद या सांप्रदायिक गुट से जुड़ होने के कारण आ सकता है और दोनों सच्चे अनुसंधान में बाधक है। उत्तम शोध के लिए प्रतिबद्धता और पूर्वाग्रहों से मुक्त होकर अध्ययन करना चाहिए और निष्कर्ष अपनी प्रतीक्षा या अभीष्ट के विरुद्ध हो तो उसे भी स्वीकृत करने वाला खुला मन रखना चाहिए। गृहीत विषय का ज्ञान। शोधार्थी को विषय का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। जिस विषय को वो अपने अध्ययन के लिए चुन ले उस विषय पर कितना कार्य हो चुका है इसका उसे ज्ञान प्राप्त कर लेना चाहिए। तभी वो जान सकेगा कि उस विषय की ऐसी कौन सी दिशा है जो अछूती रह गई और जिस पर वो अपने कार्य से उसकी पूर्ति कर सकता है। अगला है सहिष्णुता। सभी प्रकार के विचारों तथा मतभेदों को पूरी क्षमा के साथ देखकर मानसिक संतुलन के साथ विश्लेषण कर निर्णयों पर पहुंचने के लिए विचार सहिष्णुता एक अनिवार्य तत्व है। किसी विषय पर परस्पर विरोधी मत विभिन्न स्रोतों से मिले तो सहिष्णुता के साथ उनका विश्लेषण कर निर्णय पर पहुंचना चाहिए। अध्यवसाय और कर्तव्य। अनुसंधाता के व्यक्तित्व में अपेक्षित एक मुख्य गुण है अध्यवसाय। निरंतर परिश्रम और पूरी लगन के साथ पर्याप्त काल तक शारीरिक और बौद्धिक कार्य करके ही श्रेष्ठ अनुसंधान कार्य संपन्न किया जा सकता है। हर तरह के शोध में कर्तव्य बोध के साथ काफ़ी समय तक कार्य करना पड़ता है। स्मरण शक्ति। स्मरण शक्ति Anusandhata की एक अमूल्य निधि है जो उसके कार्य को सुगम और निष्कर्षों को मूल्यवान बनाने में विशेष सका लेखन क्षमता। शोधार्थी को जब तक अपनी भाषा पर समुचित अधिकार नहीं होगा, उसका प्रबंध शिथिल ही रह जाएगा। भाषा शैथिल्य उसकी गरिमा को घटा देता है। प्रबंध की भाषा प्रौढ़ और विषयानुरूप पारिभाषिक संपन्न होनी चाहिए। शोधार्थी को अपने कार्य संपादन में कई व्यक्तियों तथा संस्थाओं का सहयोग प्राप्त करना पड़ता है। अतः उसके स्वभाव में कृतज्ञता का भाव होना चाहिए, अन्यथा वो किसी से उदारता पूर्वक दुर्लभ सामग्री प्राप्त नहीं कर पाए।